क्या आप जानते हैं कि घर की दिशा, संरचना और गलत दिशा में रखे गए सामान से वास्तु दोष उत्पन्न हो सकता है? लेकिन कैसे पता करें कि घर में वास्तु दोष है या नहीं? नमस्कार, मैं हूं निशा। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel my Jyotish में। आज हम जानेंगे कि घर में वास्तु दोष कैसे होता है, उसका क्या कारण है और निवारण के क्या उपाय हैं। वास्तु कहता है कि हमारे घर की बनावट और संरचना हमारे जीवन में बहुत अहम भूमिका निभाती है। इसलिए घर बनाते समय बाकी कार्यों के साथ वास्तु पर भी खासा ध्यान देना चाहिए, क्योंकि अगर घर को वास्तु के हिसाब से नहीं बनाया जाता है तो वास्तु दोष उत्पन्न होता है, जिससे घर में नकारात्मक ऊर्जा आती है। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं कि वास्तु दोष के कुछ प्रमुख कारण क्या हैं। वास्तु दोष कई कारणों से हो सकता है, लेकिन पहला मुख्य कारण है कि घर की बनावट और संरचना वास्तु के अनुसार सही है या नहीं। वास्तु का दूसरा कारण भूमि भी हो सकती है, यानी कि अगर आप किसी ऐसी भूमि में घर बना रहे हैं जिस भूमि को पहले कूड़ा फेंकने के लिए इस्तेमाल में लाया जाता था, तो ऐसी स्थिति में भी वास्तु दोष उत्पन्न हो सकता है। घर में कमरों की संरचना सही नहीं होने पर भी वास्तु दोष उत्पन्न हो सकता है, जैसे कि किचन, बाथरूम सही दिशा में नहीं होना। तो ये तो हुई कारणों की बात। अब जानते हैं कि वास्तु दोष के लक्षण क्या हैं। घर में वास्तु दोष के कारण परिवार के सदस्य अक्सर बीमार रहने लगते हैं, पैसों की तंगी होने लगती है, पारिवारिक जीवन में कलेश और कलह उत्पन्न होने लगते हैं, कार्य क्षेत्र में बाधाएं आदि उत्पन्न होती हैं। इन कारणों से जीवन नकारात्मक हो जाता है और हर तरह से नुकसान होने लगता है। वास्तु दोष के निवारण के लिए वास्तु पूजा उचित मानी जाती है, लेकिन हम कुछ सामान्य उपाय आपको बता रहे हैं। यदि आपको लगता है कि आपके घर में वास्तु दोष हो सकता है तो आपको सबसे पहले किसी ज्योतिष से संपर्क करना चाहिए और उनसे वास्तु के विषय में सलाह लेनी चाहिए। इसके अलावा आप घर में वास्तु दोष से बचने के लिए वास्तु यंत्र को स्थापित कर सकते हैं। वास्तु विशेषज्ञ से सलाह लेकर घर की वस्तुओं को सही दिशा और स्थान में रखें। घर से नकारात्मक तस्वीरें, टूटा सामान और सड़े गले पौधे को हटा दें। तो इस प्रकार से आप वास्तु दोष का निवारण कर सकते हैं। हालांकि इन उपायों को अपनाने से पूर्व एक बार ज्योतिषी से परामर्श अवश्य ले लें। इसी प्रकार की अन्य वीडियो के लिए बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।